तो हलो नमस्ते अस्तार कुछ से काल केम छो नना बिग बॉस अभी नहीं शुरू हो रहा है पीवी वाला बिग बॉस ये जिन्देगी का बिग बॉस शुरू हो गया है सब घर में बैठे हैं लेकिन कुछ लोग हैं जो के उलंगन कर रहे हैं अब हाली में मैहा पर आया दो दिन की चुट्टी के लिए और चुट्टी हो गई मेरी नहीं हम सब की ये करोना कोविड नाइंटीन ने सब की चुट्टी कर दी पहले ऐसा रगा कि फ्लू है खतम हो जाएगा घर चले जाएंगे फिर ये लॉक्डाउन हुआ जब ये लॉक्डाउन हुआ तो मामला बड़ा गंबीर बड़ा सीरिस हो गया क्योंकि यहां पर पुरा खांदान है पुरा परिवार है हमारी अम्मी है हमारी दो बहने हैं उनके बच्चे हैं और कुछ काम लेटिड लोग आये थे जो के अब जाके इस करोना वायरिस कोविड नाइंटीन के अंदर दोस्त बन गए तो यहां पर हमने एक रूल बनाया कि यहां पर जो है व तो हमने कुछ वेजटिबल्स के लिए हमारे एक बहुती अजीज करीवी दोस्त को पास में पांचे किलमेटर दूर एक गाउ में बेजा राशिन खरीने के लिए तो आजकल पुलीस का बहुत ज्यादा पहरा है जो कि बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छा काम कर रहे है अब पास तो था उनके पास गाड़ी का तो वो गए उनको पुलीस ने रोका तो इन्होंने क्या किया कि पुलीस वाले से बात करते वे उन्होंने अपना मास निकाल लिया तो पुलीस वालने का हम से कि यह मास पेंड़ो और यह मास पेंड़ो तो उनको समझ में आ गया कि ज कि यह जो कि आपको मना किया ंंक सारा करने के वही आपने किया औरह यहाई भी क्यों बेवकूफ़ी की चीज़ ही अदिमार शूंद करें नहीं करना चाहिए था उस वक्त vibrant अब जिसको यह बात समझ में नहीं आ रही कि इस को मैं कहां लेके जा रहा हूँ, वो मेरी बात गोर से सुने किसी भी बीमारी में रिजल्ट पॉजिटिव होना बहुत दुक दाएक बात है और स्पेशली उस बीमारी का जिसका कोई लाज नहीं है लेकिन किसी पॉजिटिव पेशिंट के दिमाग में एक नेगेटिव थाउट आ जाना एक उसका सियम खो देना, होब खो देना, वो उससे बरी बात है और जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिंट है, उसका दुख ना समझना वो एंटी हुमिन, एंटी इंसानियत है वो नेगेटिव है और एतियात नहीं रख रहे हैं, वो जल्द पॉजिटिव हो जाएंगे, ये गैरिंटी है और फिर अपने पूरे खांदान को ये बिमारी दे देंगे खांदान से महले को, महले से शहर को, शहर से पुरे हंदुस्तान को क्या कहा है गवर्मिन ने, के बाहर मत जाओ, सोशिल कैदरिंज ना करो ये ही खाया ना, दोस्त यारों से ना मिलो, आइसोलेशन में रहो, घर में रहो, परिवार के साथ रहो परिवार के साथ बग गुजारो, इस अब किस के लिए, उनके लिए, नहीं हम सब के लिए, नमाज पढ़ना है घर पे पढ़ो, बुजापाट करनी घर पे करो, बच्वर में ये सीखा था कि भगवान हमारे अंदर है तो अगर भगवान के घर जाना, अल्ला के घर जाना है, परिवार के साथ जाना है, तो निकलो भाग, मनना तो एक दिन सब को है, लेगिन क्या कोई मनना चाता है यह यहां पर आके यह बात चेंज कैसे हुई इंडिया के आवाम को इंडिया के आबादी को कम करना चाहते हो starting with your own family तुम्हारे बच्चे तुम्हारे माता-पिता तुम्हारे बुजर्ग जिन्होंने तुम्हें पाल पोस्के बड़ा किया है उनके साथ चुरुआत करोगे अब आब बताओ पुलीस का साथ देना, गवर्मेंट का साथ देना, डॉक्टर्स का साथ देना जो लोग बैंकों में काम करते हैं उनका साथ देना या नहीं अब वो लोग इस बात का जवाब दो जो के गवर्मेंट की बात नहीं सुन रहे कि वो सही है गलत है करेक्ट है रॉंग है नेगिटिव सोच रहे हैं या पॉजिटिव सोच रहे हैं अगर आपके आक्शन सही होते तो ये लोग डाउन अभी तक के खत्म हो गया होता और करोना वाइरिस भी अगर आप ऐसे बाहर नहीं निकलते हैं ग्रूप्स में दोस्तियारों के साथ तो पुलीस वाले आपके पुठ्टों पर डंडा नहीं मर आपको क्या लग रहा है इसमें के पुलीस वालों को मजा रहा है किसने रोका आपको राशन लेने में जाओ ना किसने रोका है खाने पीने का सावा लेने जाओ घर तुरंत आजाओ पास में जाओ किसने रोका है मास पहनो, कलवस पहनो अके ले जाओ आपको नहीं होगा लेकिन उनको देखो फिर भी वह ठारा ठारा घंटे काम कर रहे हैं किसके लिए काम कर रहे हैं आपके लिए काम कर रहे हैं और वह भी आपको रोखने के लिए नहीं करोना वाइरिस को फैलने से रोखने के लिए कर रहे हैं क्योंकि ये बिमारी उंच नीच जातपात, अमीर गरीब छोटा बड़ा, कम उमर हम उमर, बड़ी उमर कुछ नहीं देखती आप ये पुलीस वालों की ड्यूटी है वो निभारें और आपकी ड्यूटी सिर्फ इतनी है कि आप घर पे बैठें और वो भी आप नहीं निभारें मैं कुछ ऐसे लोगों जानता हूँ जो घर के बार कभी नहीं निकलते थे जब से ये बोला गया है कि घर से बार मत निकलो उन्हें निकलना शुरू करती है कवाल है अब जो डॉक्टर अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं पलीस वाले अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं नर्स अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं और बैंक में काम कर रहे हैं जिसके वज़र से आप अपने एटियम और अपने अकाउंट से पैसे निकल रहे हैं अपने खाने पीने के लिए आप उनकी भी जान को खत्रे में धाल रहे हो यह कमार है डॉक्टर आपकी जान बचाने के लिए आए नर्सेश आपकी जान बचाने के लिए आए और आपने उनके पत्तर बरसा दिया जो करोना से डिटेक्ट हो रहा है वाह वो हॉस्पिल से भाग रहा है भाग के जाओगे कहां, किस और भाग रहे हो जिंदकी के और भाग रहे हैं, मौत के और भाग रहे हो अगर ये डॉक्टर तुम्हारे लाज नहीं करते और पुली सडकों पे नहीं होती तो चंद लोगों की वज़े से जिनके दिवाग में ये चल रहा है कि हमें नहीं होगा वो हिंदुस्तान के धेर सारे लोगों को लेकर चल बसेंगे देखो, मैं उनकी बास समझता हूँ जिनके पास कुछ खाने को नहीं है बच्चों को खिलाने को नहीं है अब उन्हें मैं सलाम करता हूँ क्योंकि वो भी ये जानते है कि परिवार गुजर जाने से बहतर है कि ये बिना खाए भी ये ये वक्त गुजर जाए बहुत अच्छा काम हो रहा है और ऐसा लग रहा है कि वाकई में हिंदुस्तान एक दूसरे से दिल से जुड़ा है लेकिन चंद जोकरों की वज़े से ये बिमारी पहली जा रही है अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो पुलीस के लिए आक्शन ऐसे नहीं होते अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो हजारों पुलीस वालों को हजारों डॉक्टर्स को नर्सिस को और आवाम को करोना वारिस नहीं होता इतने लोगों काम तमाम नहीं होता और अभी तक हम सब वापस से काम पे लग गए होते हैं चाइना से शुरू हुआ है चाइना में कब का खता हो गया लेकिन इन चंद लोगों की वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े तकत वर वाप बड़े भादुर वाप कि इतने भादुर इतने तकत वर वाप कि आप अपने परिवार वनों को कांदा दोगे उनकी अर्ति उठाओगे इतना जिगर है आप अपने परिवार के लोगों पे इननिल्ला है और राम नाम सकते है और ना चाहते हो हर बात के दो पहलू होते है इसके भी दोई हैं एक पहलू यह है कि हम सब रहें दूसरा पहलू यह है कि कोई ना रहे आप रिसाइड करो और सब शुक्रिया दा करो पुलीस फोस का डॉक्टर्स का नर्सिस का जो लोग बैंक में काम करते हैं उनका रिस्पेक्ट करो उनको जिनको हुआ है और एतियात रखो कि ये आगे ना पहले और दुआ करो कि वो नौबत ना आए जहाँ पर आपको समझाने के लिए मिलिटरी बुलाई चाहे सद्धेवाद